पिछले दिनों आए थे भारत में, मिलने के लिए आ गए। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब कैसी प्रैक्टिस चल रही है? तो उन्होंने कहा रोरिंग जबरदस्त है, अमेरिका से बढ़िया देश साइकेट्रिशियंस के लिए प्रैक्टिस करने के लिए नहीं हो सकता। सब विक्षिप्त है, अर्ध विक्षिप्त है, टेंशन से ग्रस्त है, नींद किसी को आती नहीं है। तो कुल मिलाकर के कौन से समाज का विचार करेंगे तो ध्यान में आएगा सामाजिक दृष्टि से भी हालत बड़ी जबरदस्त है। कुछ आंकड़े मेरे पास में हैं, आपको सुनकर के आश्चर्य भी होगा और उसमें से अपने समाज की स्थिति भी आपको ध्यान में आएगी। अमेरिका की स्थिति इस समय पर यह है कि एक लाख लोगों के ऑन एन एवरेज ये आंकड़े हैं, एक लाख लोगों के पीछे आठ हत्याएं होती है, एक सौ अट्ठारह बलात्कार, दो सौ चौंतीस नशीली दवाओं से जुड़े अपराध और चार सौ छब्बीस लोग जेल में हैं। ये, ये है उनका पर लाख। और बीस लाख से अधिक लड़कियां हर साल विवाह पूर्व ही गर्भवती हो जाती है। पुरुषों में पचहत्तर परसेंट मौतें हत्या, आत्महत्या या शराब पीकर गाड़ी चलाने से होती है। हर इक्कीस मिनट में एक हत्या का एवरेज है, हर दस सेकंड में एक सेंधमारी और हर सोलह सेकंड में एक स्त्री की इज्जत लूटे जाने का वहां पर एवरेज बैठता है। ऐसा समाज है, उसको विकसित मान लिया हमने, वो मॉडल समाज हो गया हमारे लिए। इसलिए विचार करने का सवाल है कि वर्तमान स्थिति में कुल मिलाकर के जिसको पश्चिम का विकास पथ कहा, पश्चिम का विकास मॉडल कहा, वो एक कंप्लीट मॉडल नहीं हो सकता, आइडियल मॉडल नहीं है। और ये बात मैं नहीं बोल रहा हूं, कई बार आप सवाल खड़े कर सकते हैं कि आप एक खास तरह के आदमी हैं इसलिए ये बात इतनी बोल, मैं नहीं बोल रहा हूं। जिस ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट का मैंने जिक्र किया, उस ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को अगर आप उन्नीस सौ नब्बे से लेकर के और पिछली रिपोर्ट तक पढ़ें, हर एक ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ने यह सवाल उठाए हैं कि इस वर्तमान विकास ने क्या दिया है दुनिया को, इस विकास के रास्ते ने। तो अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरह की बात कही है। ये कही है कि ये विकास का मॉडल हर स्तर पर शोषणकारी है, एक्सप्लॉइटेटिव है। एक देश में भी एक सेक्शन दूसरे सेक्शन का शोषण करता है और दुनिया के लेवल पर, ग्लोबल लेवल पर दुनिया के कुछ देश बाकी देशों का शोषण करते हैं। तो एट ऑल लेवल्स ये एक्सप्लॉइटेटिव है। दूसरा कहा ये विषमता बढ़ाने वाला है, इनइक्वलिटीज बढ़ा रहा है, ये प्रदूषणकारी है। ये जो जितना एनवायरनमेंट के बारे में चिल्लाया जा रहा है, जितना पॉल्यूशन के बारे में चिल्लाया जा रहा है, पॉल्यूशन किस कारण से, कौन जिम्मेवार है इस पॉल्यूशन के लिए? कुल मिलाकर के दुनिया में जो टोटल पॉल्यूशन है, उस टोटल पॉल्यूशन में अस्सी परसेंट कंट्रीब्यूशन दुनिया के विकसित देशों का है। अकेले अमेरिका का पॉल्यूशन में कंट्रीब्यूशन बाईस परसेंट है। और हमको आकर के उपदेश करते हैं ये पॉल्यूशन को ठीक करने के लिए और एनवायरनमेंट को ठीक करने के लिए, कौन है जिम्मेवार? तो ये दुनिया का तथाकथित रास्ता जिम्मेवार है।
तनाव है, संघर्ष है, अपव्यय है, फिजूल खर्ची है, बढ़ाने वाला विकास पथ है और ऋण जाल में फंसाने वाला, और कुल मिलाकर के विज्ञापन पर आधारित मनुष्य के खर्च के तौर तरीकों को भरमाने वाला और फंसाने वाला है। कुल मिलाकर के दुनिया का सारा मार्केट किस आधार पर चल रहा है? एडवर्टाइजमेंट के आधार पर चल रहा है। कोई चीज़ अच्छी है, खराब है, किस आधार पर खरीद ली? विज्ञापन पर खरीदी। यहाँ बहनें हैं, दो उदाहरण देकर के अपनी बात पूरी करूंगा। कुल मिलाकर के कैसा माइंडसेट बना दिया वर्तमान संपूर्ण स्थिति पर, इसलिए पुनर्चिंतन की आवश्यकता है। आपने टीवी पर एक विज्ञापन देखा होगा, एक अधेड़ उम्र की महिला आती है और वो कहती है, मैं मध्यम दर्जे की गृहिणी हूं, मैंने अपनी बेटी शालू को इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ने के लिए डाला है। जरा सामान बेचने का विज्ञापन देखिए आप, इसके नाम पर क्या हो रहा है खेल, कभी भी इतना गहराई से विचार ही नहीं किया होगा। पहली लाइन में उसने बता दिया आपको, आपके माइंड सेट में डाल दिया गया, आप मध्यम दर्जे के भी गृहस्थी हैं तो अपने बच्चे और बच्ची को कौन से स्कूल में पढ़ने के लिए भेजना? इंग्लिश मीडियम स्कूल में भेजना। फिर आगे बोलती है वो, पर मेरी बेटी शालू पर क्लास में किसी ने ध्यान ही नहीं दिया था, फिर मैंने विजिल में धुले हुए कपड़े पहना कर भेजा और वो क्लास में मॉनिटर बना दी गई और आपने विजिल खरीद लिया। ये विजिल बेचने का तरीका है, ये विजिल खरीदे जाने का तरीका है, ये विज्ञापन का तरीका है। क्लास में मॉनिटर बनने के लिए आपको पढ़ने लिखने की जरूरत नहीं है, विजिल में धुले हुए कपड़े पहन करके जाने की जरूरत है। और ये विज्ञापन देखते हैं, सामान बेचने का विज्ञापन है, समाज तोड़ने वाले विज्ञापन हो रहे हैं इस वर्तमान स्थिति में से। दूसरा उदाहरण देता हूं, वो और भी मजेदार है। आपने देखा होगा, रोज आप विज्ञापन को जरा इस निगाह से देखें, तमाम चीजों को नई निगाह से समझने का प्रयत्न करें, ये निवेदन करना चाहता हूं मैं। एक महिला की गोद में एक बहुत सुंदर सलोना बालक होता है, बहुत ही सुंदर बालक दिखाते हैं विज्ञापनों में, तो दिखाते हैं तो सुंदर ही चीजें दिखाते हैं ना। तो वो माँ उस बच्चे को पाउडर मल रही है और पाउडर मलते मलते कह रही है, मेरे लाडले के लिए मैं अच्छा पाउडर लाई हूँ, तेरे पापा ऐरा गहरा पाउडर लाना चाहते थे, तेरे पापा बुद्धू है ना। और वो बच्चा ऐसे हाँ कर देता, हाँ बुद्धू, पर मैंने तेरे पापा की बात नहीं मानी, मैं अपने बेटे के लिए लेकर आई हूं जॉनसन एंड जॉनसन, और वो जॉनसन एंड जॉनसन खरीद लिया आपने।
कौन सा विज्ञापन है? एक छोटे बच्चे के मन में विज्ञापन के माध्यम से कौन सा संस्कार डाल रहे हैं? अगर आपके माँ बाप ने खास ब्रांड का कोई सामान नहीं खरीदा तो आप अपने माँ बाप को बुद्धू कह सकते हैं। और जानकार लोग ऐसा बताते हैं कि छोटा बच्चा इस उम्र में अधिकांश बातें सीख लेता है। विज्ञापन के नाम से अपने देश के परिवार को तोड़ने की साजिश चल रही है। और तीसरी बात बहनों को जरूर सुनना चाहिए, ये सब विज्ञापन आप रोज देखते हैं पर कभी इस हिसाब से मुआयना नहीं किया है। इसके आधार पर समाज को और परिवार को नष्ट करने की कैसी साजिश चल रही है, कौन सा विकास का मॉडल है ये? तो एक बहन दिखाई जाती है टीवी पर, साथ में से एक नौजवान गुजरता है और वो कहता है आंटी नमस्ते। आंटी नमस्ते कहते ही तो उसको फिक्र हो गई। इतने में उसके पतिदेव आते हैं, पतिदेव आते हैं, उन्होंने कहा कि आज मुझे एक पार्टी में जाना है, व्याख्यान होना है माधव स्मृति न्यास का, पर तुम रहो घर पर ही, मैं अकेला ही चला जाऊंगा। इसको और बड़ी चिंता हो गई। तो फिर ये दुकान पर जाती है, हेयर डाई लेकर आती है, हेयर डाई लगा करके फिर खड़ी होती है। वो पहले वाला नौजवान फिर सामने से गुजरता है और फिर कहता है दीदी नमस्ते, जान में जाई। इतने में पतिदेव आ गए और पतिदेव ने कहा अरे तुम तैयार नहीं हुए, माधव स्मृति न्यास के कार्यक्रम में चलना है, जरा घूम करके आएंगे, चलो। तो ले चलने के लिए तैयार हो गए। यानी एक पति अपनी पत्नी को किसी कार्यक्रम में ले जाए कि न ले जाए, कौन तय कर रहा है? हेयर डाई तय कर रहा है। ये पति पत्नी के संबंध है, परिवार बन, और क्या बेच रहे हैं? सामान बेच रहे हैं। इस सामान बेचने के विज्ञापन तंत्र के आधार पर इस पश्चिम के विकास ने दिया और हमने मान लिया है। और इसलिए 1996 की ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ने कहा, ये जरा ध्यान से सुनिए और चाहें तो नोट कर ले जाए और विचार करना घर जा करके। 1996 की ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट स्वयं ईमानदारी के साथ में इस विकास के मॉडल की गलतियों को स्वीकार करती है और उसने कहा इस पश्चिम के विकास मॉडल ने क्या दिया? तो पहला वो बोलती इसने दिया रोजगारहीन विकास। आजकल खूब शब्द चल रहा है ना, जॉबलेस ग्रोथ। ग्रोथ तो हो रही है पर जॉब्स नहीं है, तो चलेगा क्या आपको विकास? ये विचार करने की आवश्यकता है। तो रोजगार विहीन विकास। दूसरी बात उन्होंने कही है, इस विकास ने दिया निष्ठुर विकास। विकास तो है पर निर्मम है, संवेदनाएं सब समाप्त हो गई है, आत्मीयता समाप्त हो गई है, पारिवारिक भाव समाप्त हो गया है, किसी के सुख दुख में हिस्सेदारी और भागीदारी करने का कोई भाव नहीं रह गया है, पड़ोसी से कोई लेना देना नहीं है। तथाकथित जो एलीट क्लास के लोग हैं वो पड़ोस में क्या हो रहा है इससे कोई लेना देना नहीं, वही डेवलप माना जाता है। तो निष्ठुर विकास दिया है। और तीसरी बात वो कहता है इसने दिया मूक विकास, वॉइसलेस ग्रोथ। ये ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कर रही है।
इस विकास के परिणाम स्वरूप कुछ लोगों की जबान ही नहीं खुल रही है, अपना दर्द ही बेचारे व्यक्त नहीं कर पाते हैं। कुछ लोगों की चकाचौंध को देख करके उनकी तो आवाज ही चले जाती है। तो इसलिए वॉइसलेस ग्रोथ दिया, मुंह के विकास दिया है। और चौथी बात उन्होंने कही है, इसने दिया है जड़हीन विकास, रूटलेस ग्रोथ। इस ग्रोथ के कारण से समाज में बहुत सारे लोग अपने जड़ से कट जाते हैं, अपने इतिहास से कट जाते हैं, अपनी संस्कृति से कट जाते हैं, अपने जीवन मूल्यों से कट जाते हैं, अपने पुरखों से कट जाते हैं, अपने श्रद्धा स्थानों से कट जाते हैं, अपनी जमीन से कट जाते हैं। जमीन से उजड़ रहे हैं ना विकास के नाम पर, तो इसने जड़हीन विकास दिया है। और अंतिम बात तो उसने जबरदस्त कह दी, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कहती है वर्तमान विकास पथ ने दिया है भविष्यहीन विकास, futureless growth, it has no future. आज इस विकास के रास्ते पर अंधकार ही अंधकार है। और मैंने इसमें जोड़ दिया, वर्तमान विकास के मॉडल ने दिया है संस्कारहीन विकास। इसलिए मित्रों, समय आ गया है, इस समय पर हमको इस पश्चिम के विकास मॉडल के संबंध में प्रामाणिकता के साथ में, संपूर्ण दुनिया के अनुभवों के प्रकाश में, भारत के अनुभवों के प्रकाश में भी और विचार करने की आवश्यकता है। ऐसी तमाम विसंगतियों को लेकर के कब तक हम इस मॉडल के रास्ते पर चलते रहेंगे, विकल्प क्या होगा, कल चर्चा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
હવે શાંતિ મંત્ર થશે કુમારી ઉર્વશીબેન સમ્રાટ.
सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।